गुड मॉर्निंग, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको परवल के बारे में संपूर्ण जानकारी देती हूँ। ये परवल की बेल है, इसके सर्दियों में भी काफ़ी परवल आ रखी हैं, जिसको गुड़िया है तोड़ रही है। अभी तोड़ने के बाद दिखाती हूँ कितनी परवल तोड़ लेती है। ये जो जांटी खेजड़ी बोलते हैं, उसके वृक्ष के ऊपर फैली हुई बेल है। इसको मैंने पहले भी वीडियो में दिखाया था, काफ़ी बड़ी बेल है, लेकिन इस बार इसकी पूरे जो खेजड़ी का वृक्ष के इसकी कटिंग कर दी थी हमने, जिसकी वजह से इसकी भी कटिंग हो गई थी। और अब है जो नई इसमें कोफा लाकर और नई बेल तैयार हुई है ये। इसकी जड़ें वैसी थी, लेकिन ऊपर की कटिंग हो गई थी इसकी। अब देखिए इसके इतनी परवल आ रखी है सर्दियों के अंदर भी। तो यदि आप भी इस तरह से परवल के ढेरों परवल चाहते हो तो उसके लिए कुछ मैं ज़रूरी खाद बताती हूँ, वो आप इसमें डालना, जिससे आपके सर्दियों में भी काफ़ी परवल आती रहेंगी। ये परवल हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक चीज़ है। जितनी भी ये पौष्टिक तत्वों से भरपूर सब्जियाँ होती हैं, उनमें से ये भी एक मानी गई है। इसमें जैसे विटामिन ए है, विटामिन बी वन है, विटामिन बी टू है, विटामिन सी है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, पोटेशियम है, फास्फोरस है, ये सभी विटामिन इसमें पाए जाते हैं। और ये कोलेस्ट्रॉल कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रण, नियंत्रित करती है। और जितने भी त्वचा के रोग होते हैं, वो सब इस परवल को खाने से ठीक हो जाते हैं। इसको कच्ची भी खा सकते हैं सलाद के रूप में भी, और इसकी सब्ज़ी बनाकर भी खा सकते हैं। इसकी सब्ज़ी भी काफ़ी टेस्टी होती है। और जिनके पेट में कब्ज की शिकायत है, गैस की शिकायत है, वो भी परवल की सब्ज़ी खाने से ठीक हो जाती हैं। क्योंकि ये पाचन क्रिया ठीक करती है। जो पाचन क्रिया ठीक रहती है तो कब्ज और गैस की शिकायत ऑटोमेटिक ही ठीक हो जाती है। ये खाने से मधुमेह की समस्या से भी बचा जा सकता है। और जो जिनके कफ की समस्या होती है उसके लिए भी काफ़ी हितकर है। ये देखिए इतनी सारी परवल तोड़ ली हैं, क्योंकि पेड़ के ऊपर ऐसे नीचे ही लगी हुई हैं, इसलिए इसको बच्चे भी आसानी से तोड़ सकते हैं। तो इतनी लगभग ये टेन के जी के करीब परवल तोड़ लिए हैं। तो आप भी इस तरह से अपने एक प्लांट के ही काफ़ी परवल पा सकते हो, क्योंकि एक हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छी है। जिनके भी कफ की प्रॉब्लम है उनको भी इसका सेवन करना चाहिए। ये खाने से खून साफ होता है, जिससे त्वचा है खिली खिली रहती है। वो जो जो झाइयाँ मुहासे ऐसी प्रॉब्लम होती है वो ठीक हो जाती हैं।
इस परवल के अंदर एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है। रोगों से लड़ने की क्षमता होती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता पाई जाती है इसमें। जिनके भूख नहीं लगती है उनको इसका सेवन करना चाहिए रोज़, जिससे भूख लगना स्टार्ट हो जाती है। और जिनके रेगुलर सर दर्द रहता है वो इसका जो पत्ते होते हैं उनका पेस्ट बनाकर और सिर के इसकी पट्टी बांध लें तो सर दर्द की समस्या में काफ़ी निजात मिल सकता है इससे। और जिनके पेट पे सूजन होती है तो वहाँ भी इसका लेप बनाकर और बांधा जा सकता है, जो स्वेलिंग भी दूर हो जाती है। कोई फोड़ा है, फुंसी है, उसके भी इसके पत्तों का पीस कर और लेप बनाकर बांधने से फोड़ा फुंसी भी मिट जाता है, जहाँ होता है वहीं बैठ जाता है वो। तो इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं। एक प्लांट से ही आप ढेरों परवल पा सकते हो और इतने बेनिफिट ले सकते हो। ये एक औषधियों का खजाना है जिसे काफ़ी रोगों से बचा जा सकता है। तो उसके इतनी परवल लेने के लिए आपको चाहिए न्यू लीफ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, जो मार्केट में आसानी से अवेलेबल होता है। जो ये नर्सरी वाले होते हैं इनके पास ये मिल जाता है। किसी भी नर्सरी वाले के पास जाकर और ये आसानी से ले सकते हो। ये जो पशुओं के लिए पशुआहार होता है वैसे ही इसकी साइज़ बनी होती है। ऐसे लगता है जैसे गाय भैंस के लिए जो बंटे बोलते हैं वो होते हैं पशुआहार, वैसी डिज़ाइन के होते हैं। और इनमें जितने न्यूट्रिएंट्स माइक्रो न्यूट्रिएंट्स चाहिए प्लांट को वो सभी इसमें अवेलेबल होते हैं। ये देखिए इस तरह से बने हुए होते हैं ये। तो ये आसानी से लेकर और आप प्रत्येक प्लांट में डाल सकते हो, कैसा भी फ्रूट का है, फ्लावर का है, किसी में भी डाल सकते हो। और ये परवल की जो बेल होती है उसके लिए तो ख़ास तौर से बहुत ही बढ़िया खाद है। तो आप इसको आसानी से लेकर और इसमें डाल दीजिए। और सर्दियों में छोटी बेल है तो आप उसको बचाने के लिए कुछ उस उसके ऊपर कपड़ा वगैरह से ढक दीजिए, नहीं तो प्लांट है आपका जो भी बेल है वो जल जाएगी सर्दी की वजह से। जैसे हमारी वाली बेल जितनी बड़ी है तो उसमें कोई प्रोटेक्शन करने की ज़रूरत नहीं है, बस उसमें सर्दियों में पानी टाइम टाइम पर डालते रहना चाहिए। और आपके पास ये लीफ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र नहीं है तो जो सड़ी गली खाद होती है गाय भैंस की पुरानी, लगभग छः सात महीने पुरानी, उसको डाल सकते हो या वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हो। इनसे भी आपके परवल के ढेरों परवल आएंगी। तो यदि आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन प्रेस करना जिससे आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और प्रत्येक वीडियो में आप इसी तरह से सपोर्ट बनाए रखना। मेरा वीडियो शुरू से एंड तक देखने के लिए थैंक यू.
और एक बार जो भी प्लांट है आपके इसका परवल का, उसमें इस तरह से ये न्यू लीफ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ला कर और एक बार अप्लाई करके देखना और फिर इस, इसका रिज़ल्ट खुद अपने आप पता चल जाएगा कितना बेनिफिट देता है प्लांट को।